तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि की जो किस्तें होती हैं वो सभी किसानों को कंटिन्यू मिल रही हैं। लेकिन दोस्तों ऐसे में होता क्या है कि अगर किसी किसान ने केवाईसी नहीं करवाई है तो उसकी राशि जो है, किस्त की राशि रोक दी जाती है। तो दोस्तों ऐसे में गवर्नमेंट ने कंपलसरी कर दिया है कि हर किसान को जो है अपनी केवाईसी करवाना जरूरी है, जिसको प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि की राशि जारी हो रही है। तो दोस्तों ऐसे में अब हो क्या रहा है, किसानों को भी ये सही से पता नहीं है कि उनको केवाईसी कब करवानी है, कैसे करवानी है और उनकी केवाईसी हो चुकी है या नहीं हो चुकी, उनको पता सही से नहीं चल पाता। वो जो है किसी भी कंप्यूटर सेंटर पर जाते हैं, किसी भी कॉमन सर्विस सेंटर पर जाते हैं, वहां पर ही चेक करके पता कर पाते हैं। ऐसे में दोस्तों कई सारे कंप्यूटर वाले तो ठीक ठाक होते हैं, मतलब जो सही से काम कर रहे हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो मतलब एक तरह से आप कह सकते हैं फ्रॉड कर रहे हैं। यानी कि अगर किसी किसान की केवाईसी है तो उससे भी बोल देंगे आपकी केवाईसी नहीं, चलिए मैं कर देता हूं, आप सौ रुपये दे दिए, पचास रुपये दे दिए, उससे आपकी केवाईसी हो जाएगी। तो इस तरह से लोग फ्रॉड कर रहे हैं और इस तरह से दोस्तों किसानों के नाजायज पैसे जो है लोग ऐंठ रहे हैं। तो दोस्तों इससे बचा कैसे जा सकता है, किस तरह से किसानों को ये कंफर्म करना है कि उनकी केवाईसी हो चुकी है नहीं हो चुकी है, और किस तरह से ये जो नाजायज पैसे लोग लूट रहे हैं उस तरह उसको जो है गवर्नमेंट किस तरह से रोक सकती है, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं कमल कुशवाहा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल टेक लाइव के। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि किस तरह से जो है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि की केवाईसी करवानी होती है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि सभी किसानों को अपनी केवाईसी जो है साल में केवल एक बार करवानी होती है। इसके अलावा दोस्तों जो किसान सम्मान निधि की जो केवाईसी का चार्ज है वो समथिंग समथिंग मैंने ज्यादातर वीएलईज को देखा है वो पचास रुपए लेते हैं। लेकिन दोस्तों कई सारे फर्जी लोग ऐसे हैं, कोई सौ लेता है और कोई तो ऐसा होता है कि मतलब अगर किसान की केवाईसी हो चुकी है तो उससे भी बोल देंगे आपकी केवाईसी नहीं हुई है तो आपकी केवाईसी करवा लीजिए, और उसकी मतलब केवाईसी हो चुकी है तो अब भी उससे झूठा पैसा ले लिया जाता है और ये कह दिया जाता है कि आपकी केवाईसी अभी अभी हमने की है। तो अब मैं दोस्तों आपको बता दूं कि इस तरह से आ, मतलब कई बार तो ऐसा हो रहा होता है कि केवाईसी के नाम पर कुछ लोग गांव-गांव जाते हैं कि चलिए हम आपकी किसान सम्मान निधि की केवाईसी कर रहे हैं, उनसे अंगूठा लगवाते हैं और उनके खाते से पैसे उड़ा लिए जाते हैं। अब दोस्तों जैसा भी आपको पता है कि सभी किसान, सभी गांव के किसान इतने अभी शिक्षित भी नहीं है कि उनको पता चल जाए कि जो है उनके खाते से पैसे निकाल लिए गए। तो इस फ्रॉड से और इस तरह से जो फर्जी तरीके से पैसे लोग कमा रहे हैं उसको रोका कैसे जा सकता है? तो दोस्तों इसके लिए गवर्नमेंट को सबसे बेस्ट तरीका मैं आपको बता दूं दोस्तों कि अगर कोई भी किसान की वीएलई केवाईसी करता है तो वहां पे दोस्तों किसान को जो है उस वीएलई को कुछ चार्ज देना पड़ता है केवाईसी करने के बदले। तो दोस्तों ऐसे में मेरा मानना यह है कि अगर गवर्नमेंट चाहे तो एक ऐसा ऑप्शन पोर्टल पे ला सकती है जिसके माध्यम से अगर कोई वीएलई या कंप्यूटर ऑपरेटर किसी भी किसान की केवाईसी करता है तो वो जो केवाईसी करने का चार्ज होता है दोस्तों, तो वो चार्ज जो है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि की जो राशि किसान को मिलने वाली है उस राशि से सीधा जो है वीएलई के अकाउंट में आ जाए, जो चार्ज लगता है केवाईसी करने का वो चार्ज। तो ऐसे में दोस्तों होगा क्या कि अगर किसी भी किसान की केवाईसी नहीं हुई है तो कोई भी कंप्यूटर ऑपरेटर या सीएससी बीएलई जब भी किसान की केवाईसी करेगा तो वहां पर दोस्तों जो है अगर उसकी ऑलरेडी केवाईसी हो चुकी है तो वो जो है उस किसान की केवाईसी फिर से नहीं कर पाएगा। और अगर वो बोलता है कि कर दी है तो किसान को तो ऑलरेडी चार्ज देना ही नहीं है, क्योंकि गवर्नमेंट अगर ऐसा ऑप्शन ले आती है कि भाई किसान जो भी केवाईसी करता है उसके अकाउंट में केवाईसी का चार्ज हम गवर्नमेंट सीधा ट्रांसफर कर देगी किसान के खाते से, तो ऐसा करने से दोस्तों फायदा ये होगा कि किसान से किसी भी तरह से जो है फर्जी पैसे नहीं ले पाएगा कोई भी। इसके अलावा दोस्तों अगर ऑलरेडी केवाईसी है तो उसके बाद भी कोई दोबारा केवाईसी के नाम पर पैसे नहीं ऐड पाएगा। दोस्तों आपका इस बारे में क्या कहना है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई प्लीज वीडियो को लाइक करिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास वाली घंटी के बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए, जिससे आने वाली वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक आते रहे। तो दोस्तों मैं इसी तरह की वीडियो लाता रहता हूँ। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, धन्यवाद।